नमस्कार दोस्तों, आप सभी का goalyaan पे स्वागत है और मैं हूं अभिनव सिंह। और आज मैं लेके आ चुका हूं M2 R5.1 बोले तो web designing का एक मॉडल पेपर जो कि Practical का है, क्योंकि इस बार Practical का एग्जाम पहले होने वाला है। अब Practical ये सारे क्वेश्चन तीन क्वेश्चन में लिए हूं, जैसे एग्जाम में आपके आएगा वैसे ही सारे अभी लेटेस्ट क्वेश्चन है, 2024 में पूछे गए क्वेश्चन है। देखो ये, ये भी 2024 का पूछा गया क्वेश्चन है। एक टेबल आपको बनाना, इसी तरह से सेम टू सेम ऐसे टेबल आपको क्रिएट करना है, कहाँ H T M L C S S का यूज करके। और एक क्वेश्चन ये है, ये भी देखो फरवरी 2024 का है। और ये क्या कह रहा है, एक H T M L document JavaScript के साथ बनाना है, 3 टेक्स्ट बॉक्स बनाना है, इस तरह से क्वेश्चन है ये। एक टेक्स्ट बॉक्स, दो टेक्स्ट बॉक्स, तीन टेक्स्ट बॉक्स प्लस एक बटन भी नीचे बनाना है। अब इस जैसे मान लो ये प्रिंसिपल, रेट और टाइम, यहाँ पे कोई आपका इसमें सिंपल इंटरेस्ट निकालना मेन चीज। यहाँ पे कोई जैसे पैसा डाला, यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट डाला, यहाँ पे टाइम डाल दिया, और जैसे बटन पे क्लिक करेगा तो साधारण ब्याज निकल के आ जाएगा। ऐसे आपको एक मतलब तैयार करना है यूजर के लिए, जैसे कोई यूजर चाहे तो ऐसे बना सकता है, मतलब यहाँ पे पैसे वैसे डाल के अपना हिसाब निकाल सकता है सिंपल इंटरेस्ट का। तो आज मैं सिंपल इंटरेस्ट के साथ साथ कंपाउंड इंटरेस्ट भी बताने वाला हूँ, लेकिन उससे पहले आपको बताऊं मैं कि आपको 100 में 100 कैसे ले के आ सकते हो। देखो दोस्तों, होता क्या है, मैं पहली बात तो सिखाऊंगा आपको, पढ़ाऊंगा नहीं। कोडिंग का एक नियम होता है, आप ऐसे कोड मत किया करो कि यहाँ से शुरू किए ऐसे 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 और यहाँ पे पहुँच गए आप, ये फिर हो गया वही रटा रटाया, आप भूल भी सकते हो। अगर ऐसे कोई पढ़ा भी रहा है आपको तो मतलब वो कहीं से रटा रटाया देख के छाप दे रहा है। तो कोडिंग ऐसे नहीं होती। कोडिंग का अर्थ ये होता है लर्न, सीखना इंपॉर्टेंट है। कोडिंग भाई पहले यहाँ से हो सकती है, उसके बाद यहाँ हो सकती है, पहले यहाँ हो सकती, फिर यहाँ हो सकती है, फिर इधर भी जा सकते हो आप, यहाँ भी। तो कोडिंग का एक स्टेप जरूरी है नहीं कि ऊपर से शुरू हो नीचे तक आ जाए। हम कभी नीचे करेंगे तो कभी ऊपर करेंगे, कभी बीच में करेंगे, जहाँ पे हमको जरूरत पड़ेगी उसको क्या कहते हैं, वो स्टेप होता है, वो उससे हम सीख भी सकते हैं, उसका, उसके साथ हमारा कॉन्सेप्ट भी क्लियर रहेगा। अब समझो मैं आपको बताता हूँ, ओ लेवल में Practical के एग्जाम में 3 क्वेश्चन पूछा जाता है, जिसमें से आपको 2 मात्र करना होता है, और दोनों क्वेश्चन की जो 40-40 मार्क्स का होता है, 40 प्लस 40 80 मार्क्स। और वाइवा एक होता है, वाइवा भी 20 मार्क्स का होता है। जो स्टूडेंट goalyaan एप्लीकेशन के Practical सेक्शन में पूरे जितने भी क्वेश्चन मैं पहले भी पढ़ाया हूं, मैं उसको चेक देख रहा हूं सब, जो अभी मैं आगे पढ़ाऊंगा, ये सारा क्वेश्चन Practical का जो तैयार कर लेगा उसी में से 100% आपका तीनों आएगा, अगर तीन नहीं आया तो दो तो पक्का हंड्रेड परसेंट आना, क्योंकि करना आपको सिर्फ दो ही है, तीन से मतलब नहीं है, करना दो ही है। तो आप तैयार कर लोगे। मान लो आपको सब उसी उस उसमें से भी सब तैयार नहीं हो पाएगा। हर स्टूडेंट को क्या होता है, कुछ क्वेश्चन हार्ड होते हैं, तैयार नहीं होता, लेकिन जो इजी टाइप के जो आपको समझ में आ रहे हैं उसको अगर आपने तैयार कर लिया तो उसी में से काम आपका हो जाएगा, पक्का बता रहा हूँ, काम हो जाएगा। इस एम टू की बात करूँ तो H T M L, C S S और JavaScript से रिलेटेड क्वेश्चन पूछेंगे Practical में। मान लो दो इन, इन दोनों से मिला के एक तो JavaScript रहेगा ही रहेगा, तो इस यही थोड़ा लोगों को हार्ड पड़ता है, लेकिन जरूरी नहीं, कोई कोई क्वेश्चन इसका भी बहुत ईजी होता है। जैसे अभी देखो मैं कराऊंगा, बहुत आसानी से आप कर सकते हो अगर आप ध्यान से समझोगे तो, क्योंकि मैं सिखाऊंगा पढ़ाऊंगा नहीं। याद रखना एग्जाम अब ऑनलाइन होता है, कैसे होता है सारा डेमो मैं बता चुका हूँ आपको। Practical सेक्शन में भी बता रहा हूँ, goalyaan app के जो भी कोर्स लिए हो, जो नहीं लिए हो भाई तो अब देर मत करो, goalyaan एप्लीकेशन डाउनलोड करो, सबसे सस्ता सबसे अच्छा, सारी बहुत सारी चीज़ें वहाँ मिलने वाली। और सबसे बड़ी बात आपको सीखने को मिलेगा, बस इतना जानना, सीखना हो तभी करना, प्रैक्टिस बार बार करना है आपको खुद भी, तभी आप देखो प्रैक्टिस नहीं करोगे तो मामला फेल हो जाएगा, याद रखना। और इसमें 50 मिनट का टाइम मिलेगा मात्र, ये भी आपको मालूम होना चाहिए। 50 मिनट्स, 50 मिनट में आपको दोनों क्वेश्चन भी करना है प्लस वाइवा भी। बहुत टाइम है, इतना बहुत टाइम है दोस्तों। चलिए मैं आपको पहले ये तीनों क्वेश्चन आज सॉल्व कराता हूं, और जैसे मैंने बताया कि आगे के सारे क्वेश्चन आपको goalyaan एप्लीकेशन के Practical सेक्शन में मिलेंगे, ये भी तो मिलेगा, और सारा का सारा आपको तैयार करना है। आगे भी मैं जो भी जितने नए क्वेश्चन है सबका मॉडल पेपर ऐसे ही मैं पढ़ा दूंगा आपको, उसका पीडीएफ सब मिल जाएगा आपको क्लास के साथ ही, प्लस पीडीएफ में पूरा पूरा एक्सप्लेन रहेगा, कोडिंग रहेगी, और क्लास तो मिल ही रहा है आपको। तो चलिए शुरू करते हैं कंप्यूटर के स्क्रीन पे, क्योंकि मैं मैंने जैसे बताया वहीं पे सही से आप सीख पाओगे, वहीं से मैं आपको सिखाऊंगा विद कॉन्सेप्ट। यहाँ आपको अच्छे से समझ में नहीं आएगा जो चीज़ आपको समझना चाहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों मैं आ चुका हूँ कंप्यूटर की स्क्रीन पे, और हम अब फर्स्ट क्वेश्चन अब देखेंगे। क्या बोल रहा है, create an H T M L page. एक एच टी एम एल पेज सबसे पहले बनाओ आप, जिसका बैकग्राउंड होना चाहिए रेड, है ना। उसके बाद एक ब्लिंकिंग मैसेज वार्निंग जो कि ब्लिंक करना चाहिए लार्ज साइज में, साइज बड़ा हो। ऐड स्क्रॉलिंग टेक्स्ट, एक स्क्रॉलिंग टेक्स्ट ऐड करना है जिसका नाम हो read the message blue, blue मतलब इसके नीचे। तो क्रम वाइज जिसे जैसे बता रहा है वैसे हमको करना है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक अगर इसमें देखो सब लाइन में कर मैं कर रहा हूँ, इसमें सबसे पहले आपको सेव करना है। सब लाइन में सेव करते समय आपको नाम बहुत इंपॉर्टेंट होता है। एच टी एम एल फाइल ही हमको, जैसे ब्लिंक लिख दिया मैंने, blink dot H T M L, तो एच टी एम एल फाइल में ही हमको सेव करना है। और जहां आप सेव करो ये आपको मालूम होना, जैसे डेस्कटॉप पे मैं कर दे रहा हूँ मान लो। देखो एग्ज़ाम आपका कैसा होगा वो आपको डेमो वाली क्लास देख लेनी है, जो सेम टू सेम एग्ज़ाम उसी तरह से होने वाला है, ठीक है। अब ये हो चुका है। अब सबसे पहले हम एच टी एम एल एक कोड लिख लेंगे। अब ये ऊपर का कोड चाहो तो आप हटा सकते हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ताकि थोड़ा सा कम हो तो आपको अच्छे से दिखाई देगा। देखो अब टाइटल में कुछ लिख सकते हो, टाइटल में जैसे मैं लिख दूँ, जैसे ऊपर जो था टेक्स्ट, अगर आप चाहो तो आप हटाओ, चाहो तो लिख सकते हो उसको भी। यहाँ तो अपने आप आ जाता है, एग्जाम में अपने आप इतने सारे नहीं आने वाले, लेकिन कुछ चीज़ें उसमें भी ऑटोमेटिक होता है, लेकिन ज़्यादा नहीं, ठीक है। अब टाइटल में लिख दो ब्लिंकिंग, सॉरी ब्लिंकिंग मैसेज, ठीक है। अब उसके बाद अब सबसे पहला काम क्या करना है, बोला कि यहाँ पे देख लो, बोल रहा है कि एक वार्निंग मैसेज जो कि ब्लिंक करना चाहिए और स्क्रॉलिंग टेक्स्ट जो कि रीड द मैसेज, ये चीज़ करना है आपको। सबसे पहले हम एक पैराग्राफ ले लेंगे, अब पैराग्राफ में लिख दो वार्निंग, ठीक है, ये वार्निंग लिख दिया। उसके बाद दूसरा एक टैग होता है जिसका नाम होता है marquee tag, M A R Q, उसके बाद यू डबल ई, ये है मार्क्यू टैग। इसको क्लोज भी करना होगा, तो यहाँ पे आप ऐसे लिख के इसको भी इसी में पेस्ट कर देता हूँ मैं। कॉपी पेस्ट बहुत ज़्यादा करना होता है, याद रखना, जब ज़्यादा बड़ी कोडिंग करनी हो ना तो कॉपी पेस्ट आप आ-, आसानी से कर सकते हो कोड इस एडिटर के अंदर ही, ज़्यादा लिखना हो तो टेंशन नहीं होगा। अब देखो जैसे यहाँ पे मार्क्यू लिख के अंदर इसके हम लिख देंगे रीड द मैसेज. अब रीड द, अब इसको सेव करूँगा ना तो अब जहाँ पे मैंने सेव किया था blink dot H T M L, ये देखो नीचे हमारा है, ओपन किया, देखो यहाँ पे वार्निंग मैसेज, ये वार्निंग लिखा हुआ है plus read the message, scroll करने लगा। जैसे हमने ये मार्क्यू टैग लगाया वैसे स्क्रॉल करने लगा। इतना तो एकदम सिंपल है, किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। अब बोला कि बैकग्राउंड कलर रेड होना चाहिए आपके पेज का, तो सब अब एक स्टाइल हम ऐड कर देते हैं, स्टाइल टैग। अब इसमें सारा स्टाइलिंग हम जो भी करना होगा कर लेंगे, ठीक है। सबसे ऊपर हेड के अंदर स्टाइल टैग ऐड होता है, या तो आपको सबको मालूम है, है ना। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, सबसे पहले बॉडी का कलर ही हम रेड बना दें। बॉडी का कलर बॉडी लिख के आप ऐसे कर्ली ब्रैकेट लगा देना। उसके बाद यहाँ पे जो कुछ भी करोगे आप, और बॉडी का कलर ही हो जाएगा वो। सबसे पहले बैकग्राउंड कलर लिख दें यहाँ पे बैकग्राउंड, स्टेप बाय स्टेप ऐसे ही करना है आपको, याद रखना। बैकग्राउंड कलर लिखने के बाद आप रेड लिख दो। अब जैसे ही इसको सेव करूँगा मैं, कंट्रोल एस प्रेस करके सेव कर सकते हो आप, ठीक है। मैं कंट्रोल एस प्रेस करता हूँ, नहीं तो सोचो कि अब देखो इसका बैकग्राउंड क्या हो गया, रेड हो गया। और रीड द मैसेज आपका ये घूम रहा है, वार्निंग लेकिन अभी ब्लिंक नहीं कर रहा है। अब बारी क्या है, वार्निंग को हमको ब्लिंक करवाना है बस, बाकी सारा काम आपका हो गया है।
और दूसरी चीज़, वार्निंग को लार्ज साइज में बोला गया है, तो लार्ज साइज सबसे पहले इसका साइज थोड़ा बड़ा कर देते हैं। इसके लिए हम क्या करेंगे, अब एक यहाँ पे क्लास ले लो, कुछ ले लो, क्लास जैसे मैं ले लूँ डॉट ब्लिंक, क्लास समझ रहे हो कि नहीं? सी एस एस जो पढ़ा होगा उसको अच्छे से मालूम होगा क्लास का अर्थ क्या होता है। क्लास जहाँ पे लगा दोगे, जैसे पी के बाद मैं क्लास लगा दूँ, अगर देखो यहाँ पे क्लास मैंने लगा दिया ब्लिंक नाम से, कोई भी नाम यहाँ दे सकते हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ब्लिंक दो क्या दो आपके ऊपर डिपेंड करता है। यहाँ पे मैंने ब्लिंक लिख दिया, क्लास लगा दिया, ठीक है। अब जो कुछ भी इस क्लास में आप यहाँ पे करोगे फॉर्मेटिंग, वो चीज़ें यहीं पे होंगी। सबसे पहले अगर मैं इसका फॉन्ट बढ़ा दूँ, अगर मैं फॉन्ट साइज, फॉन्ट साइज में इसका कर देता हूँ थोड़ा 50 पिक्सल कर देता हूँ, 50 पिक्सल, और इसका कलर भी चेंज कर सकते हो आप। जैसे कलर मैं कर दूँ अगर वाइट, कलर में मैं कर देता हूँ इसको वाइट। अभी देखो इसमें क्या चेंजेस आने वाला है। देखो ये कलर वाइट हो गया, प्लस ये बड़ा भी हो गया। तो ये बड़ा होने से ज़्यादा छोटा लग रहा है नीचे वाला, हालांकि मैं जूम कर रखा है, देखो यहाँ पे इसको थोड़ा छोटा कर दूंगा तो ये चीज़ बहुत छोटा लग रहा है, रीड द मैसेज. तो रीड द मैसेज को भी अगर हम बड़ा करना चाहें तो क्या करेंगे, तो हम कुछ भी एक टैग लगा दो, एच वन टैग यहाँ पे लगा सकते हो आप, ताकि इसकी भी इज्जत बनी रहे, तो बड़ा छोटा दिख रहा है कि नहीं। तो यहाँ पे H one tag read the message के पहले अगर हम लगा देते हैं, ये हेडिंग बन जाएगा। हेडिंग बनने का मतलब थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा। इसको हम देखो एच वन क्लोज कर दिया, एच वन यहाँ पे ओपन कर दिया। सिंपल है एकदम, इतना समझ में आ रहा है सबको। अब ये क्या होगा, थोड़ा सा बड़ा दिखने लगेगा आपका। देखो रीड द मैसेज थोड़ा बड़ा हो गया, इज्जत इसकी बन, बनी हुई है। वार्निंग यहाँ पे लिखा हुआ है, अब वार्निंग को हमको ब्लिंक करवाना है। दूसरी चीज़ हमको सेंटर में भी इसको लाना है, तो यहाँ पे ऊपर जाके ब्लिंक में जो अलाइन सेंटर कर दो, टेक्स्ट अलाइन सेंटर लिख दो। सेंटर की स्पेलिंग याद रखना, यही होता है यहाँ पे जो काम करता है। एक्चुअल सेंटर की स्पेलिंग ये नहीं है, लेकिन ये यही यहाँ पे कोडिंग में आपको करना है, नहीं तो गलत आपका हो जाएगा। अब देखो एक काम तो कर दिया हमने, इसको अलाइन सेंटर हो गया और सब कुछ काम हो चुका है हमारा, बस इसको ब्लिंक करवाना है। बस ब्लिंक करवाने के लिए एक कोड होता था पहले, क्या एक कोड होता दोस्तों ब्लिंक नाम का, मतलब टैग, ब्लिंक लगा दो होने लगता था, लेकिन अब नहीं होता ये। जैसे यहाँ पे अभी इसके पहले अगर हमें ब्लिंक लगा दें, ब्लिंक नाम का एक कोड होता है ऐसे, तो पहले क्या होता था इसी लगाते ही ब्लिंक करने लगता था, लेकिन अभी ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। तब क्या करेंगे हम, एक नया कोड हमको सी एस एस में बनाना पड़ेगा। कैसे, अब देखो वही चीज़ ध्यान समझो, बड़ा इंपॉर्टेंट है ये।
सबसे बड़ा एक एनिमेशन नाम का टैग वो होता है, एनिमेशन, जो कि सी एस एस का है। एनिमेशन लिखने के बाद अब एनिमेट कर देंगे ना उसको, तो एनिमेशन में लिखना है ब्लिंकर। कहाँ क्या लिखना है, ब्लिंकर। तो थोड़ा सा इधर कर दो ताकि लंबा हो तो आपको समझ में आ जाए चीज़। देखो एनिमेशन लिखने के बाद यहाँ पे लिखना है ब्लिंकर। ब्लिंक, अब ब्लिंकर का मतलब ब्लिंक करेगा वो, लेकिन वन टाइम देना है वन एस। वन एस का मतलब एक सेकंड में वन एस स्टेप लिखना है आपको। वन एस स्टेप स्टार्ट मतलब एक सेकंड में स्टार्ट होगा और उसके बाद इनफाइनाइट मतलब चलता रहेगा ये। इनफाइनाइट का मतलब बंद नहीं होगा ये, एक सेकंड के बाद ये ब्लिंक करता रहेगा, करता रहेगा। तो क्या इतने से ब्लिंक करने लगेगा? इसका जवाब नहीं है। जैसे अभी इसको सेव करके मैं रन करूँगा, देखो ये बिल्कुल भी ब्लिंक नहीं कर रहा है। ब्लिंक करने के लिए हम एक टैग और लगाएंगे दोस्तों अलग से। यहाँ पे आपको लिखना है एट द रेट, ध्यान समझ लो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। लिखना है यहाँ पे की, और ये पीडीएफ में रहेगा तो आप इसको याद कर लेना। की फ्रेम्स, क्या लिखना है, की फ्रेम्स। उसके बाद यहाँ पे लिखना है ब्लिंकर। जो यहाँ पे आपने ब्लिंकर लिखा उसी चीज़ को हमने यहाँ लिख दिया ब्लिंकर। ब्लिंकर के बाद अब इसके, इसका भी हमें फॉर्मेटिंग करना है थोड़ा सा। की फ्रेम ब्लिंकर फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट का अर्थ ये होता है ना कि ये कुछ देर मतलब जब दिखेगा तो पूरा दिखेगा, नहीं तो फिर पूरा नहीं दिखेगा, ऐसा इसका अर्थ ये होता है। ब्लिंकर का मतलब ये होता है ना, एक बार दिखे एक बार ना दिखे। और ओपेसिटी जीरो लगा दो यहाँ पे, ओपेसिटी आपको लगाना है। इसके बाद सेम ऐसे ही करोगे तभी जीरो परसेंट या सिर्फ जीरो लिख सकते हो, कोई फर्क नहीं। देखो की फ्रेम ब्लिंकर फिफ्टी परसेंट मतलब ये फिफ्टी परसेंट ब्लिंक करेगा, एक बार दिखेगा फिर एक बार गायब हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे ओपेसिटी जीरो लगा दो। जीरो के अलावा कुछ भी लगाने की कोशिश करोगे ना तो फिर ब्लिंक करना बंद हो जाएगा। अभी देखो मैं सेव करके दिखाता हूँ, अब देखो ब्लिंक करने लगा ये। अगर यहाँ पे दोस्तों जीरो के बजाय आपने एक भी लिख दिया ओपेसिटी, वो फिर क्या होगा, देखो ये ब्लिंक करना बंद हो गया, पूरी तरह से दिखने लगा। जीरो का मतलब ये होता है एक कि ना दिख, दिखना ना दिखना, जिसको जब अब यहाँ पे फिफ्टी परसेंट के बजाय अगर कोई भी चेंजेस करोगे आप, जैसे मैंने मान लो हंड्रेड परसेंट कर दिया तो क्या होगा, तो वो गायब हो जाएगा, दिखेगा ही नहीं। अभी देखा अभी गायब हो गया, दिख ही नहीं रहा है। तो फिफ्टी परसेंट का अर्थ होता है कि भाई दिखे भी ना, ना भी दिखे, जैसे थोड़ी देर दिखे फिर ना दिखे, समझ रहे हो नहीं? तो ये चीज़ें आपको याद करना पड़ेगा कोड। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और पक्का पूछा जाएगा, मतलब पूछा ही जाता है हमेशा। तो सबके एग्जाम में ना पूछा जाए अलग बात है, लेकिन किसी न किसी एग्जाम में पक्का पूछा जाएगा। इस बार भी कई बार ये पूछा जाता है क्वेश्चन, याद रखना। तो ये हमारा कंप्लीट हो गया। अब चाहो आप तो कुछ चीज़ें और कर सकते हो इसमें, जैसे रीड द मैसेज जो ब्लैक कलर का है इसका कलर भी चेंज कर सकते हो। और यहाँ पे टाइम अगर दो, दो सेकंड आप कर दिए, मान लो जो वन एस लिखा मैंने, टू एस लिख दिया, दो सेकंड में ये ब्लिंक होगा। टाइम का मतलब देखो ये दो सेकंड बाद देखो थोड़ा सा स्लो हो गया, यहाँ पे वन ही हम रहने देते हैं, वन सेकंड ठीक है। अब चाहो तो आप रीड द मैसेज जो इसका कलर चेंज कर सकते हो। कलर कैसे चेंज करोगे, यहीं पे स्टाइल लगा दो, कुछ नहीं फर्क पड़ेगा। यहाँ पे स्टाइल लगा के आप लिख दो कलर, ब्लू, मतलब कोई कलर जो भी आप, रेड है तो ब्लू कर दो बेस्ट रहेगा। जैसे यहाँ पे मैंने रिफ्रेश किया और देखो ये कलर इसका ब्लू हो गया, रीड द मैसेज का। ये हमारा कंप्लीट हो गया फर्स्ट क्वेश्चन, ठीक है। बस इतना ही करना, ज़्यादा अब ज़्यादा और करोगे तो ठीक नहीं है। तो ये पूरा कोडिंग आपको मैं पीडीएफ में दे दूंगा, ठीक है। जो भी होगा मैं जो भी मैंने किया उसी को दे दूंगा। ये आपका कोडिंग यहाँ पर रहेगा, उस हिसाब से ये देखो की फ्रेम वगैरह यहाँ पे लिखा हुआ है, इसकी हेल्प से आप देख सकते हो। बॉडी का बैकग्राउंड देखो रेड मैंने किया था अभी, और बाकी चीज़ें यहाँ पे देखो सारी कोड दी हुई हैं, ठीक है। यहाँ से देख के आप प्रैक्टिस करना, पूरी कोड आपको रेडी होना चाहिए, याद रखना। अब देखो क्वेश्चन नंबर सेकंड कहता है एक टेबल बनाओ। ये भी 10 फरवरी को पूछा गया क्वेश्चन है। सीएसएस और एचटीएमएल का यूज करके टेबल इस तरह से बनाना है टेबल आपको। इसके लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले हम दोस्तों टेबल ही बनाएंगे, नॉर्मल टेबल बनाएंगे। इस सबको पूरा मैं हटा देता हूँ। अब यहाँ पे स्टार्ट करता हूँ फिर से नई कोडिंग, लिख दिया एचटीएमएल ये चीज़। अब ऊपर से इसको चाहो तो आप हटा सकते हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। टाइटल में लिख सकते हो टेबल, टेबल डिज़ाइन, ठीक है। अब उसके बाद टाइटल हो गया मान लो ये, और यहाँ बॉडी के अंदर हम टेबल बनाएंगे। बॉडी के अंदर चाहो तो आप कुछ हेडिंग वगैरह भी दे सकते हो, आपकी इच्छा के ऊपर है कि कोई चीज़ लिखना चाहते हो तो। जैसे तो यहाँ पे दिखने में थोड़ा सही रहेगा, हे, हेडिंग में कुछ लिख दोगे, यहाँ पे लिख दो टेबल डिजाइन, यही कॉपी पेस्ट मार दिया मैं, ठीक है। ये मान लो। अब देखो टेबल हम सबसे पहले नॉर्मल टेबल एचटीएमएल में एक सिंपल सा टेबल पहले बना लेंगे। टेबल बनाने के लिए हम सबसे पहले टेबल टैग का यूज करेंगे। इसका टेबल टैग का टेबल लिख दिया हमने। अब टेबल के अंदर क्या होता है पहले समझ लो कुछ चीज़। ये जो होता है 1, 2 और 3, इसको बोलते हैं टीआर, एक टेबल रो है। ये क्या है, टेबल का रो है। 3 रो है कुल, T R T R T R, 3 T R आपको बनाना पड़ेगा। तो टी आर के अंदर जितने भी कॉलम होते हैं, जैसे 1 कॉलम, 2 कॉलम, 3 कॉलम, तो जितने भी टी आर हैं उसके अंदर आपको T D T D T D लिखना है। एक टी एच होता है, मैंने आपको बताया था, टी एच का मतलब टेबल हेडिंग होता है, लेकिन यहाँ पे देखोगे तो टेबल हेडिंग कहीं है ही नहीं, सब समान है, मतलब ये सारे सब इक्वल हैं। देखो जो भी लिखे गए हैं, तो हेडिंग इसमें तो है नहीं, इसलिए हमको हेडिंग नहीं, टी एच नहीं लिखना है, टी डी टी डी लिखना है। पहले हम शुरू करेंगे टी आर से। यहाँ पे क्या लिखना है, टी आर। एक टी आर बन गया, हमको 3 टी आर बनाना है, तो फटाफट 3 टी आर हम बना देते हैं। एक हो गया, दूसरा और तीसरा। कॉपी पेस्ट आप कर सकते हो एक बार लिखने के बाद, ज़्यादा लिखने से बचने के लिए। इसके अंदर हम टी डी बनाएंगे 3 3, टी एच नहीं बनाएंगे क्योंकि मैंने आपको टेबल में टी एच भी सिखाया था, टी एच यहाँ पे हेडिंग की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम यहाँ पे लिखेंगे टी और डी। टी डी देखो एक टी डी हमारा रेडी है, तीन टी डी हमको बनाना है। इसको कॉपी यहाँ पे किया, पेस्ट पेस्ट, तीन टी डी हमारा कंप्लीट है। अब इसके अंदर जो कुछ भी लिखना हम लिख लेंगे, एक दो तीन, इसके अंदर भी तीन हो गया, एक दो तीन, इसके अंदर भी तीन तीन हो गया। अब यहाँ पे आपको लिखना है वन, यहाँ पे लिखना है टी डी, जहाँ पे क्लोज है इसको इग्नोर करना है, मतलब देखो यहाँ से ओपन हुआ टी डी और यहाँ पे क्लोज हुआ, इतना तो समझदार हो ही आप, टेबल पढ़े हो। और यहाँ से टी डी ओपन हुआ, यहाँ से क्लोज हुआ, इसके अंदर हमको लिखना है टू, क्या लिखना है टू, और इसके अंदर हमको लिखना है यहाँ पे थ्री। थोड़ा सा इसको हम चाहें तो इधर थोड़ा किनारे कर देंगे तो क्या रहेगा अपना, और थोड़ा छोटा भी कर देता हूँ, हाँ एक ही लाइन में सब हो जाएगा। वन हो गया, टू हो गया, थ्री हो गया। अब लिखना है हमको फोर, यहाँ पे लिखना है फाइव और यहाँ पे लिखना है हमको सिक्स। देख लो ऐसे करना है आपको, सिक्वेंशियल कोडिंग करनी होती है। सिक्स हो गया, सेवन, उसके बाद यहाँ पे एट और यहाँ पे कर देंगे हम नाइन। हमारा ये कंप्लीट हो गया कोडिंग। अब इसको हम सेव करेंगे। अब देखो टेबल रिफ्रेश करेंगे तो किस तरह से दिखता है। देखो टेबल में कुछ नहीं दिख रहा है, ना तो बॉर्डर है ना तो कुछ है। अब इसको हमने यहाँ पे लिखा है कि सी एस एस और एच टी एम एल दोनों का यूज करना है, तो एच टी एम एल का यूज हमारा ख़त्म हो गया। अब हम सी एस एस में का के हेल्प से हम इसको डिजाइनिंग करेंगे बढ़िया से। तो हम सब सी एस एस कहाँ पे करेंगे, हेड के अंदर हम यूज करते हैं, आपको अच्छे से मालूम ही बात। यहाँ पे आपको लिखना है style tag, style tag use करेंगे। इसके अंदर हम जो कुछ भी अब करेंगे वो आराम से हमारा फॉर्मेटिंग कुछ भी कर सकते हैं इजीली। तो बॉर्डर सबसे देखो, आप पहले एक काम करो, टेबल कॉमा लगा के, अगर सिर्फ टेबल में बॉर्डर बनाते हो, मान लो टेबल हमने लिख दिया और हमने लिख दिया यहाँ पे बॉर्डर के बारे में, बॉर्डर टू पिक्सल सॉलिड, याद है ना ऐसे लिखने, सॉलिड ग्रीन कलर भी यहाँ पे इसको बोलते हैं फ्री हैंड, एक ही बार में सब कुछ लिख सकते हो। बॉर्डर में टू पिक्सल सॉलिड ग्रीन। अब इसको जब हम रिफ्रेश करके यहाँ पे देखेंगे तो बॉर्डर तो बना, लेकिन सिर्फ किनारे बना, बीच में अभी तक नहीं बना बॉर्डर। तो बीच में बॉर्डर नहीं बना तो क्या बीच में बॉर्डर बनाने के लिए क्या करेंगे, कुछ नहीं करना, बस यहीं पे जैसे टेबल में बॉर्डर आपने ये लिखा, तो यहीं पे आप डाल दो टी आर, तो यहीं पे डाल दो टी डी, तो क्या होगा, सब में बन जाएगा आसानी से हमारा। देखो ये देखो सब में बॉर्डर बन गया, टी डी में भी बन गया, टी आर में भी बन गया, मतलब बॉर्डर का टेंशन हमारा ख़त्म हो गया। अब इसके बाद क्या क्या बारी है हमारी, अब हम सबसे पहले बैकग्राउंड कलर देखो, यहाँ पे देखो टेबल को देखो, बैकग्राउंड कलर ग्रीन है। तो बैकग्राउंड कलर किसका ग्रीन करना है आपको ये सोचना है पहले। तो लगभग सबका ग्रीन है ज़्यादा से ज़्यादा। तो जैसे अभी टेबल का बैकग्राउंड ग्रीन कर दूंगा, जैसे टेबल, सॉरी टेबल का जो बैकग्राउंड अगर आप ग्रीन करने की कोशिश करोगे, या फिर यहीं पे बैकग्राउंड कलर ग्रीन, पूरे टेबल का हो जाएगा, फिर दिखना बंद हो जाएगा। ये देखो ये पूरे टेबल का हो गया। इससे बचने के लिए हम क्या करेंगे, हमको टेबल का नहीं बल्कि यहाँ पे टीडी का बैकग्राउंड करना है। टीडी मतलब क्या होता है, देखो टीडी का मतलब कॉलम, ये कॉलम, ये कॉलम, सब अलग अलग कॉलम का कर दो। यहाँ पे अगर टे, टेबल का जगह पर सिर्फ टीडी लिख दोगे तो क्या होगा, अभी दिखाता हूँ मैं। टीडी का देखो सारा बैकग्राउंड अपना ये ग्रीन हो गया। अब इसके बाद इसमें थोड़ी सी इसकी मार्जिन सेट कर सकते हो आप, थोड़ी सी चौड़ाई बढ़ा सकते हो, ऊंचाई बढ़ा सकते हो इसकी। तो क्या करोगे आप, तो कहाँ पे बढ़ाओगे, क्या इसमें बढ़ा दूं मैं? अगर इसमें दोस्तों मैं चौड़ाई ऊंचाई बढ़ाता हूँ तो टी आर टी डी सबका बढ़ जाएगा, क्योंकि इसमें तीनों लिखा हुआ है। इससे बचने के लिए हम सिर्फ टेबल का टैग यहाँ पर टेबल के लिए स्पेशली लगा देते हैं। टेबल का अलग से फॉर्मेटिंग कर दो। बात समझेंगे नहीं? यहाँ पे मैं क्यों नहीं लिख रहा हूँ, क्योंकि अगर यहाँ पे मैं लिखता हूँ तो टी आर टी डी सबका बढ़ जाएगा। इसलिए टेबल का बढ़ाने के लिए हम क्या करेंगे, आप लिख दो बिट्स, चौड़ाई वगैरह अगर आप सही करना चाहते हो कुछ भी, बिट्स यहाँ पे लिख दो, जैसे मैंने लिख दिया 300 पिक्सल। इसके बाद आपको इसकी हाइट भी चाहो तो आप लिख सकते हो, हाइट लिख दो 200 पिक्सल। बिट्स हो गया, हाइट हो गया। आप टेक्स्ट अलाइन कर सकते हो, टेक्स्ट अलाइन कहीं भी लिख सकते हो, फर्क नहीं पड़ेगा, याद रखना। जैसे बताता हूँ मैं, देखो जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया टेक्स्ट अलाइन सेंटर कर देते हैं, क्या कर देते हैं, सेंटर कर देते हैं। और इसका कलर, कलर, कलर का सिर्फ कलर लिखने का अर्थ क्या होता है, सिर्फ कलर लिखने का अर्थ होता है कि टेक्स्ट का कलर। तो टेक्स्ट का कलर कौन सा कलर कर दें, व्हाइट, क्योंकि सब में देखो व्हाइट वहाँ पे था। इतना करने के बाद जब इसको सेव करोगे तो देखोगे तो यहाँ पे कुछ चीज़ें चेंजेस हो जाएगी। देखो आपका टेबल थोड़ा सा बड़ा हो गया और टेक्स्ट कलर अलाइन सेंटर हो गया, कलर वाइट हो गया। याद रखना ये जो नीचे दो मैंने लगाया है इसको आप कहीं भी लगा सकते हो, जैसे यहाँ पे भी लगा सकते हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, यहाँ पे भी इसको लगा सकते हो। देखो वही वर्क चेंजेस नहीं होगा, देखो चेंजेस कुछ नहीं हुआ, नहीं हुआ। इसका अर्थ ये हुआ कि आप इस चीज़ को कहीं भी लगा सकते हो, ठीक है। इसको चाहो तो वहीं रहने देते हैं, ये देखो यहाँ पे है, चाहे यहाँ पे लगाओ चाहे आप समझदार हो मैं क्या कहना चाहता हूँ। कलर में वाइट हो गया आपका ये text colour plus align centre हो गया। ये चीज़ आप कहीं यहाँ पे भी लगा देते तो भी चलता, टेबल में लगा दिए तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। अब देखो सबसे मेन चीज़ क्या है ना, इसमें क्या पूछा गया दोस्तों, यहाँ पे अभी इतना तो कर दिया हमने, अब ये आपको यहाँ देखो गोला सा है, इस कोने और इस कोने, तो इसको बोलते हैं रेडियस। तो रेडियस में सबसे पहला रेडियस ये होता है, दूसरा इस कोना, तीसरा नीचे ये वाला, चौथा ये, मतलब इसको बोलते हैं लेफ्ट एंड टॉप, इसको बोलते हैं राइट एंड टॉप, इसको बॉटम एंड राइट, और ये बॉटम एंड लेफ्ट। तो अभी एक्चुअल में सिर्फ दो ही तरफ हमको रेडियस करना है, एक टॉप और लेफ्ट, और दूसरा ये वाला करना है नीचे बॉटम और राइट। तो ये, ये पहला होता है, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा। कैसे आपको समझाता हूँ। यहाँ पे अगर सिर्फ आप लिख दिया आपने कि बॉर्डर और रेडियस, क्या लिख दिया, बॉर्डर रेडियस का ऑप्शन नहीं दिख रहा क्या कहीं पे? आ जा भाई कहीं तो, चलो कोई नहीं, मैंने बॉर्डर खुद ही लिख देता हूँ, रेडियस आर लिखती तो आएगा, बॉर्डर रेडियस। अभी मान लो बॉर्डर रेडियस आपने यहाँ पे लिख दिया पंद्रह पिक्सल। अभी देख लो थोड़ा सा मैं बताया हूँ वैसे अच्छे से इसको आप भूल गए होंगे। तो बॉर्डर रेडियस पंद्रह पिक्सल लिखते ही पूरा हो गया चारों तरफ। तो चारों तरफ हो गया, इससे बचने के लिए क्या करेंगे, तो हमको क्या करना है पता है, यहाँ पे आप लिख दो जीरो पिक्सल, फिर लिख दो पंद्रह पिक्सल, फिर लिख दो जीरो पिक्सल। इससे क्या हुआ होगा पता है आपको, मैंने बताया ये फर्स्ट है, ये वाला कॉर्नर, ये वाला कॉर्नर फर्स्ट माना जाता है, तो इसमें पंद्रह पिक्सल लिख दिया आपने। और दूसरा ये जी, दूसरा माना जाता है ये वाला कॉर्नर, तो आपने इसको जीरो लिख दिया, ये पंद्रह ये जीरो। अब देखोगे ना जो हम चाहते हैं वही हो जाएगा। ये देखो जो चाहते थे वही हो गया। ऐसे तो था, देखो ये ऐसे तो है, ये है कि नहीं, देखो सॉरी इसको मैं हटा के खुद दिखाता हूँ आपको। देखो यही कॉर्नर है आपका, इधर वाला और नीचे वाला, इसमें भी देखो ऊपर इधर वाला और नीचे वाला, ये तो बन गया आपका कंप्लीट है। थोड़ा सा जैसे जगह आप बनाना चाहते हो ना, बीच इधर किनारे इधर यहाँ पे जगह बनाना चाहते हो, तो एक होता है पैडिंग मार्जिन। मार्जिन का अर्थ क्या होता है, मार्जिन का अर्थ ये होता है, अगर मार्जिन आप लिखते हो तो मार्जिन में अगर मैं लिख दिया, जैसे मान लो मैंने लिख दिया थर्टी फाइव पिक्सल, ये क्या करेगा पता है, पूरे टेबल को आपको खिसका के थोड़ा सा ये देखो इधर कर दिया है कि नहीं, इसको बोलते हैं मार्जिन। और अगर यहाँ पे एक पैडिंग होता है, पैडिंग का अर्थ होता है अंदर, अंदर की बात करता है ये। पैडिंग ज़्यादा मत देना, पाँच पिक्सल अगर मैं देता हूँ तो देखो कुछ फ़र्क पड़ता है कि नहीं। यहाँ पे पैडिंग में मैंने थोड़ा सा देखो जगह बन गया ऊपर नीचे ये सब। तो आपका कोडिंग तो कंप्लीट हो चुका है, एक चीज़ नहीं है बस अभी, क्या ये बीच का जो कलर है इसका ऑरेंज है, कौन सा फाइव वाला, तो डायरेक्ट उसी में जाके जहाँ पे फाइव हो ना उसी में लगा दो। जैसे टी डी यहाँ पे है, यहाँ पे आप यहाँ भी लगा सकते हो, जैसे क्लास होता है ना, क्लास लगाना हो आपको क्लास लगा सकते हो, या फिर आईडी लगा सकते हो, या फिर डायरेक्ट यहाँ पे भी लगा सकते हो। जैसे मैं क्लास ही लगा देता हूँ या फिर यहीं लगा देता हूँ। देखो टीडी में आप लिखना है, कुछ नहीं करना, आपको लिखना है स्टाइल। जैसे स्टाइल लिखोगे बस कुछ नहीं करना, आपको लिख देना बैकग्राउंड कलर। क्या लिखना है, बैकग्राउंड कलर ऑरेंज, बस। अब देखो ये जो आपने स्टाइल लगा के यहाँ पे बैकग्राउंड कलर ऑरेंज लिख दिया, अब फाइव जहाँ लिखा है उसका बैकग्राउंड कलर देखोगे तो ऑरेंज हो जाएगा। ये देखो बस टेबल आपका डिजाइन कंप्लीट हो गया एकदम। ऐसे देखो टेबल है। अगर आप ऊंचाई इसकी कम करना, जैसे ऊंचाई इसकी ज़्यादा लग रही हो तो कम कर सकते हो यहाँ से हाइट में, यहाँ पे हाइट लिखा है ना मैंने, ये देखो हाइट 200 पिक्सल लिखा है, तो इसको 180 कर दोगे तो वैसे लगने लगेगा। देखो एकदम सेम, उसको भी मैंने ही बनाया है, जो स्क्रीनशॉट लगाया ना, ये देखो ऐसे बन गया, इसको भी मैंने ही बनाया, इसको भी मैं ही बना रहा हूँ। तो आप समझ गए कि नहीं क्या खेल है, कुछ नहीं, बस इसमें ऊपर थोड़ा सा ऐसे मैंने समझाने के लिए इतना टाइम चला गया, लेकिन बहुत सिंपल सी चीज़ है, आप इसको कर सकते हो। ठीक है, कोडिंग सारा का सारा जो मैंने पढ़ाया वही इसमें रहेगा, थोड़ा बहुत चेंजेस नहीं रहेगा, वही सेम कर दूंगा मैं कोडिंग जो रहेगी। देखो यहाँ पे भी अंदर ही लगाया हूँ मैं, T D style background colour orange, five वाले में मैंने ऑरेंज लगा दिया है। ठीक है, आप इसको यहाँ पे भी कर सकते हो ये चीज़, जैसे कोई क्लास लगा के। ठीक है, अब आते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, जो कि क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारा। वो क्या कहता है कि create H T M L document with JavaScript, मतलब JavaScript के साथ एक एच टी एम एल डॉक्यूमेंट बनाना है आपको। That has three text boxes, तीन टेक्स्ट बॉक्स होना चाहिए और एक बटन होना चाहिए। The details should be accepted using text boxes are principal, मतलब तीन टेक्स्ट बॉक्स हो और डिटेल, रेट ऑफ इंटरेस्ट और ड्यूरेशन ऑफ ईयर। तीन टेक्स्ट बॉक्स में एक में आपका प्रिंसिपल कोई डालेगा, दूसरे में आपका मतलब रेट डालेगा जो इंटरेस्ट का रेट हो, और थर्ड बॉक्स में आपका कोई टाइम डालेगा। तो इन तीनों को डालने के बाद एक नीचे बटन होगा ऐसे, उस बटन पर जैसे क्लिक करेगा तो आपका एक संदेश बॉक्स दिखाई दे जिसमें साधारण ब्याज दर्शाता हो। देखो यहाँ पे लिखा है हिंदी में भी, वैसे एग्जाम में आपका सिर्फ इंग्लिश में आएगा इसलिए ध्यान रखना। Appear showing the simple interest of principal amount. तो आज मैं आपको सिंपल इंटरेस्ट के साथ साथ ना कंपाउंड इंटरेस्ट भी बता दूंगा इसी क्लास में। तो आपको जैसे कंपाउंड पूछा तो वो भी कर लेना, सिंपल पूछा तो भी कर लेना। तो सिंपल शुरू करेंगे हम एच टी एम एल कोड अपना बढ़िया से लिख देंगे। ऊपर ये सब कोई काम है नहीं, इसको हटा दो, टाइटल में लिख दो आ, क्या एस आई।
कैलकुलेशन लिख देते हैं, है कि नहीं? तो टाइटल हो गया हमारा। अब आते हैं यहाँ, अभी ये शुरुआत कहाँ से करेंगे? सबसे पहले तो हम बॉक्स बनाएंगे। अब बॉक्स चाहे फॉर्म के अंदर बनाओ चाहे बिना फॉर्म के अंदर बनाओ, जैसे आप बिना फॉर्म के भी बना सकते हो। जैसे आपको मान लो याद आना फॉर्म, जैसे एक फॉर्म ले लिया मैंने। अब फॉर्म के अंदर आप लिख दो यहाँ पे एंटर प्रिंसिपल, क्या लिख दोगे? अब कोई एंटर प्रिंसिपल करेगा, यहाँ पे आपको एक टैग लगाना है जिसका नाम होगा इनपुट टैग। क्या होगा? Input tag. इनपुट टाइप यहाँ पे आप चाहो तो नंबर दे सकते हो, क्योंकि हमको लेना क्या है, नंबर लेना है। तो नंबर लिखते ही ये नंबर ही लेगा। देखो थोड़ा छोटा कर देता हूँ। इनपुट टाइप यहाँ पे इधर आ जाए पीछे भाई, तो देखो एंटर प्रिंसिपल यहाँ पे लिखा रहेगा, इनपुट टाइप नंबर, नेम में कुछ लिखो या ना लिखो, वैल्यू इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, नेम छोड़ो, वैल्यू नहीं, आईडी लिखना। क्या लिखना जरूरी है यहाँ पे? आईडी। जब आईडी लिखोगे तो आईडी में जैसे मैंने डाल दिया पी, पी का मतलब प्रिंसिपल। तो इसी चीज़ को जैसे मैं सेव किया और यहाँ पे रिफ्रेश करोगे तो देखोगे तो ये एक एंटर प्रिंसिपल, यहाँ पे कोई प्रिंसिपल जैसे मान लो सौ रुपया डाल दिया, ठीक है। इसी तरह से ये तो प्रिंसिपल का हो गया। अब स्टेप बाय स्टेप मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ, देखो ये प्रिंसिपल का हो गया। अब इसी तरह से रेट का भी होना चाहिए और टाइम का भी होना चाहिए। तो क्या करोगे, शांत मार के इसको कॉपी करो, यहाँ पेस्ट, यहाँ पेस्ट, है कि नहीं, मस्त है। अब यहाँ पे लिख दो रेट, यहाँ पे लिख दो टाइम, है कि नहीं। अब इनपुट टाइप नंबर ठीक है, यहाँ पे आईडी में चेंज कर दो, यहाँ पे रेट के जगह पे आर लिख दो और टाइम पे जगह पे टी लिख दो। तो ऐसे ही करना आपको। यहाँ पे आप जैसे पूरा भी लिख सकते हो, मन करे तो प्रिंसिपल लिख दो आपको, मन करे तो रेट लिख दो आप, मन करे तो टाइम पूरा लिख दो आप। इसको जब सेव करूँगा मैं तो यहाँ पे आप रिफ्रेश करोगे तो देखो तो ये लाइन चेंज नहीं हुआ, तो इसके लिए क्या करूँगा, हम B R B R tag लगा सकते हैं, या फिर एक टैग बहुत शानदार होता है जिसका नाम है प्री टैग। क्या है? प्री टैग। इसको भी आप यूज कर सकते हो। इससे क्या होगा, आप बी आर टैग आपको नहीं लगाना पड़ेगा। इसमें क्या होता है, याद है कि नहीं, इसमें क्या जैसे आप लिखोगे वैसे अपने आप लाइन चेंज होगी वो पी आर टैग लगाने से। देखो ये अपने आप चेंज हो गया कि नहीं, तीनों। ये होता है पी आर टैग, ठीक है। अब यहाँ पे जैसे इसको और थोड़ा गैप दे दोगे ना तो देखोगे यहाँ पे ये थोड़ा सा इधर आ गया। ये चीज़ हो गया आपका प्रिंसिपल, रेट, टाइम, ये सब हो गया। प्लस अब एक बटन बना दो, बटन में क्या लिखोगे आप, इनपुट टाइप, सिर्फ सीधा लिखना है इनपुट टाइप। यहाँ पे टाइप में लिख दो button, B U double T O N button, ठीक है। नेम में चाहे चो लिख दो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यहाँ पे वैल्यू थोड़ा सा इंपॉर्टेंट होता है, वैल्यू वहाँ पे दिखता है, शो करेगा ये। वैल्यू में आप लिख दो शो एस आई, मतलब कोई प्रेस करेगा उस पर तो एस आई शो करना चाहिए। देखो ये, अब इसको थोड़ा सा अगर अब जिधर भी करोगे, जैसे इसको थोड़ा सा इधर खिसकाओगे या फिर थोड़ा सा और नीचे करना चाहोगे और खिसका दोगे तो ये उसी हिसाब से सेट हो जाएगा प्री टैग के अंदर कोई भी चीज़। देखो थोड़ा नीचे होगा, थोड़ा इधर खिसक। अब इसमें कोई सौ रुपया डाला, इतने रेट डाला, टाइम डाला और शो एस आई किया, तुरंत एस आई दिखना चाहिए। क्या अभी दिखेगा? नहीं दिखेगा, क्योंकि अभी तो आपने कुछ ऐसा कोडिंग किया नहीं, JavaScript का कोड तो किया नहीं आपने। जैसे यहाँ पे पाँच डाल दिया, मैं यहाँ पे दो परसेंट तक कुछ होगा, कुछ नहीं होगा। तो कुछ होने के लिए हम क्या करेंगे, एक फंक्शन बनाएंगे, जो कि JavaScript में फंक्शन बनाएंगे। तो कहाँ बनाएंगे, फॉर्म के नीचे आ जाओ, ठीक है। फॉर्म के नीचे आते ही यहाँ पे लिख दो स्क्रिप्ट। क्या लिखोगे, स्क्रिप्ट। स्क्रिप्ट लिखते ही अब इसके अंदर हम फंक्शन स्टार्ट करेंगे बनाना। फंक्शन कैसे बनाएंगे, लिख दो फंक्शन। फंक्शन लिखने के बाद यहाँ पे फंक्शन का नाम दे दो, जैसे मैंने दे दिया एस आई नाम का एक फंक्शन है हमारा, ठीक है, क्योंकि हमको सिंपल इंटरेस्ट निकालना है। तो फंक्शन ऐसे लिखते हैं, फंक्शन लिखने के बाद एस आई लिखो, फिर पैरेंथेसिस जो ब्रैकेट होता है छोटा वाला कहते हैं इसको, इसको राउंड ब्रैकेट भी बोल देते हैं। तो ब्रैकेट लगाने के बाद आपको करली ब्रैकेट भी लगा देना है। अब करली ब्रैकेट के अंदर जो कुछ भी लिखोगे वो फंक्शन के अंदर माना जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या लिखोगे, सबसे पहले आप चाहो तो ओ ले सकते हो, क्या बहुत सारे वेरिएबल, बहुत सारे क्यों, क्योंकि आपको जरूरत पड़ेगी। जैसे पी के नाम से एक वेरिएबल ले लो, प्रिंसिपल हो जाएगा ये, टी के नाम से टाइम हो जाएगा आपका, आर के नाम से आपका रेट हो जाएगा। तो इतना आप ले लिया, इतना तो बहुत है शायद, और कुछ ज़रूरत पड़ेगी अभी देख लूँगा मैं। एस आई की ज़रूरत पड़ेगी ना, एक एस आई के नाम से तीन, तीन हमने वेरिएबल ले लिया। अब उसी को क्या लिखना है, सिंपल है, देखो पी बराबर क्या होगा, यहाँ पे बताना है इसको फंक्शन को, पी बराबर होगा डॉक्यूमेंट डॉट, ध्यान समझना ये चीज़, गेट। अब गेट लिखने के बाद ई बड़े में लिखना, get elements, element by, by में बी बड़े में लिखना, आईडी में, में आई बड़े में लिखना है, ऐसे लिखना है। गेट तो छोटे में, इतना छोटा में रहेगा, ई बड़े में, बी बड़े में, आई कैपिटल मतलब इसका।
अभी इसके अंदर बाई आईडी मतलब क्या कह रहा है ये कि पी तो आपने एक वेरिएबल लिया, अब कह रहा है document dot get element by ID, मतलब एक आईडी के द्वारा ये पाएगा पी के अंदर जो भी वैल्यू होगा स्टोर हो जाएगा। कौन सी आईडी, आईडी यहाँ पर डालना है आपको अंदर, तो आईडी प्रिंसिपल पी मतलब प्रिंसिपल जो इसमें इनपुट करेगा कोई यूजर, जो आपने यहाँ पे फॉर्म बनाया सबसे ऊपर जैसे हंड्रेड मैंने किया, तो जैसे हंड्रेड जब इनपुट करेगा कोई तो उसकी आईडी पी है, इसी आईडी को यहाँ पे डाल दो पी। अब यही जो पी होगा, पी जो पी के नाम से आईडी है, इसके अंदर जो भी वैल्यू स्टोर होगा वो पी है, मतलब ये वाला पी है वही, ठीक है, मतलब प्रिंसिपल हो जाएगा वो। तो यहाँ पे लिख दो वैल्यू, वैल्यू लिखना मत भूलना। यहाँ पे वैल्यू लिखने के बाद सेमी कॉलन लगाओ, बस ख़त्म है आपका। तो थोड़ा चाहो तो इधर कर दूँ मैं। अब समझे कि नहीं बात, जो पी आई डी नाम से एक आप बनाया हो यहाँ पे इनपुट टेक्स्ट नंबर जो भी है, कोई इनपुट करेगा पी आई डी नाम से तो आके वैल्यू यहाँ पे स्टोर हो जाएगी, समझ रहे नहीं, उसका कहा जाएगा पी है वो, तो समझ जाएगा कि भाई ये पी का मतलब ये होता है। बस सेम इसी तरह से आप कॉपी पेस्ट आप इसको कर सकते हो। एक लिख दिए बस, उसके बाद आपको टेंशन बिल्कुल नहीं है। पी तो हो गया, आर क्या होगा, पी और टी, जो आर में वैल्यू आई आर हो जाएगा, जो टी में वैल्यू आएगी टी हो जाएगा। तीन हो गया पी आर टी, है कि नहीं। अब एस आई बराबर आपको अलग से, मतलब अब कुछ करना नहीं, अब आपका काम हो गया। अब एस आई बराबर आप लिख दो, एस आई बराबर क्या होगा, एस आई का फार्मूला जानते हो ना क्या होता है, यहाँ पे लिख दो P into R into T. आप अगर जानते होगे हिंदी में मूलधन गुणे दर गुणे समय बटे सौ, हम लोग देसी भाषा में रटे हुए थे और मैथ मेरा फेवरेट भी वैसे भी, इसलिए तो कह रहा हूँ चक्रवृद्धि ब्याज भी बता दूंगा और साधारण ब्याज तो मान लो हो गया। तो एस आई लिखते ही उसके बाद अब आपको क्या करना है, अब इसमें क्वेश्चन में देखो क्या बोल रहा है, क्वेश्चन बोल रहा है कहाँ गया, एक संदेश बॉक्स दिखाई दे, कह रहा है कि जैसे बटन पे okay button, when the user click the okay button, जब ओके बटन पे क्लिक करता है तो message box appear showing simple interest, message box दिखाई देना चाहिए। तो आप यहाँ पे लिख दो अलर्ट। अलर्ट में याद रखना जो कुछ भी लिखना है, एक मैसेज बॉक्स का मतलब अलर्ट ही होता है। यहाँ पे लिख दो एस आई इज, अब ये एस आई दिखाएगा यहाँ पे, ये तो मान लो आप वहाँ पे दिखाने के लिए टेक्स्ट कर रहे हो। अब मेन वैल्यू क्या होगी, मेन वैल्यू यहाँ पे लिख दो प्लस, प्लस लिखने के बाद एस आई, अब एस आई आपका दिखने वाला है वहाँ पर।
ठीक है, एस आई आपका दिखेगा। अब देखो, अब इसको क्या सेव करोगे तो दिखने लगेगा? नहीं। जैसे मैं इसको रिफ्रेश करके डाल दूँ तो क्या दिखने लगेगा? अभी नहीं भाई, अभी पूरा नहीं हुआ है, अभी कहानी ख़त्म नहीं, नहीं दिखा कुछ। क्यों नहीं दिखा? क्योंकि आपने यहाँ पे बटन तो बना दिया लेकिन एक्शन के बारे में कुछ बताया नहीं इसको। तो बटन में एक याद रखना, जब बटन पे कोई क्लिक करे तो यहाँ पे लिखा जाता है ऑन क्लिक। क्या लिखा जाता है? ऑन क्लिक। ये देखो यहाँ पे आ जाता है वैसे ऑन क्लिक, जो इवेंट्स होता है ना JavaScript में आपने पढ़ा होगा, ऑन क्लिक मतलब जैसे बटन पे क्लिक करे क्या होना चाहिए मालूम है? एस आई के नाम से जो फंक्शन आपने बनाया है वही होना चाहिए। अब फंक्शन में क्या होना चाहिए? फंक्शन में भैया ये पी की वैल्यू को ले लेगा, आर के वैल्यू को ले लेगा, टी के वैल्यू को भी ले लेगा और तीनों को गुणा कर देगा, सौ से डिवाइड कर देगा। यही आपने लिखा है यहाँ पे। उसके बाद अलर्ट दे देगा, जो भी एस आई रहेगा वो अलर्ट दे देगा। जैसे ही इसको हमने सेव किया और यहाँ पर रिफ्रेश किया और यहाँ पे मैंने डाला हंड्रेड फाइव परसेंट दो साल के लिए, शो पे क्लिक किया और यहाँ पे आप देख सकते हो कह रहा है एस आई इज़ टेन, है कि नहीं? मज़ा आया, तो आपका कंप्लीट हो गया ये। और कुछ भी लिखो यहाँ पे, जैसे आपने हज़ार डाल दिया, फिर एस आई इज़ हंड्रेड, है ना। तो ये चीज़ है आपका एस आई निकल गया। एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, आपको हो तो, जैसे मान लो कभी-कभी अलर्ट ना आप लेना चाहते हो, नीचे शो करना चाहते हो, तो क्या करोगे? जैसे तो एस आई लिखा है, इसके नीचे ही आपका मैसेज आ जाए कि भैया एस आई इज समथिंग, तो क्या करोगे? उसके लिए आपको दोस्तों एक कोड लिखना होता है, उसका नाम है देखो, लेकिन ये वाला याद रखना, यही इंपॉर्टेंट कोड है, ठीक है। यहाँ पे लिखो डॉक्यूमेंट डॉट, वही लिखोगे, यही मैं कॉपी कर देता हूँ, देखो यही चीज़ लिखना है, बस थोड़ा सा चेंज करके बताता हूँ कैसे। यही चीज़ यहाँ पे लिख दो, बस डॉट वैल्यू की जगह पे आपको कुछ और अलग से लिखना पड़ेगा। डॉट वैल्यू की जगह पे आप inner dot H T M L, देखो कई तरीके हैं, आगे मैं आप Practical पढ़ते रहोगे ना, बहुत सारी चीज़ें भी बताने वाला हूँ और मैं आपको, ठीक है। मुझे बहुत सारी चीज़ें पता है और सब कुछ मैं खुद ही बनाता हूँ कोडिंग, और अपने हिसाब से आपको बताता हूँ सारी चीज़ें, इसलिए आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। कंटिन्यू आप बस पढ़ते रहना, सारी चीज़ें देख लेना। थोड़ा सा मैं बता देता हूँ, अगर मान लो आपको यहाँ पे नीचे दिखाना है तो इनर एच टी एम एल लिख देना है, इनर एच टी एम एल बराबर, तो जो यहाँ पे इस, इस चीज़ को यहाँ पे कॉपी करके इधर, और कुछ नहीं। तो ये जो मैसेज होगा एस आई इज इतना, जो भी एस आई होगा वो कहाँ पे दिखाई देगा, आईडी के जगह पे आप कुछ और लिख दो, जैसे एस आई में लिख दिया। अब ये चीज़ तभी कहीं डिफाइन नहीं किया आपने, दिखाई कहाँ देगा, तो यहाँ पे आप दोस्तों फॉर्म के नीचे चाहो तो ना एक टैग बना दो एच वन के नाम से। क्या चीज़, एच वन। अब एच वन में बस कुछ नहीं लिखना, आईडी लिख देना है आपको, आईडी बराबर एस आई। इसका अर्थ ये होता है ना, देखो इसका अर्थ ये होता है कि document dot get element by I D S I, जहाँ पे एस आई नाम से आई डी होगा वो भी कहाँ, इनर एच टी एम एल, मतलब एच टी एम एल में। इसमें कोई वैल्यू वैल्यू नहीं होती। क्यों? क्योंकि ये खाली है एकदम, वैल्यू यहाँ पे होती है फॉर्म में, जो वैल्यू होती है फॉर्म में होती है, याद रखना। इनपुट टाइप जो होगा वो वैल्यू कहलाता, कहलाता है। इसको वैल्यू नहीं यहाँ पे होती, कोई आईडी हो सकती है। तो एस आई नाम से जो आईडी होगा वहाँ पे ये चीज़ दिखाई देगा, बस इतना है सिंपल। जैसे इसको सेव करूँगा मैं, यहाँ पे वो लगा दो कमेंट्स, देखो एक कमेंट बन गया, ऐसे JavaScript में बना सकते हो। अब ये क्या होगा, देखो नीचे तो अभी कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, नहीं, जैसे यहाँ पे आपने लिखा हंड्रेड, यहाँ पे लिखा फाइव, यहाँ पे लिखा टू, देखो कि नीचे ये देखो एस आई इज टेन दिखाई दे रहा है। ये चीज़ मैं बताना चाहता था, वो भी हेडिंग में आ रहा है क्योंकि हमने हेडिंग यहाँ पे डाला ना, देखो यहाँ पे एच वन में डाल दिया, इसको एच वन लिखो। यहाँ पे अगर आप यही चीज़ जैसे पी में लिख दोगे तो पी मतलब पैराग्राफ, पी लिख दोगे तो, तो ये प्री आ गया यार, चलो कोई नहीं, मैं हटा पी लिख दिया और आईडी भी इसी में भी डाल दिए, तो आप आईडी इसमें भी डाल दिए, एस आई वही सेम आईडी, तो क्या होगा देखो इसको रिफ्रेश किया मैंने, इसमें डाला हंड्रेड फाइव, इसको टू, तो इसको हटाना पड़ेगा एच वन, नहीं तो एच वन में तो दिखाई दे रहा है, पी में नहीं। जैसे अपने एच वन तो पी में दिखाई देगा, वही चीज़ मैं ये बताने, बताना चाहता हूँ, बस और कुछ नहीं। तो देखो ये पी में दिखाई दे रहा है, पी का मतलब थोड़ा छोटे में, यही चीज़ है। तो आप कहीं भी ये चीज़ यूज कर सकते हो अगर आपकी मर्जी, हालांकि कोई ज़रूरी नहीं कि अभी, अभी तो हमको इम्पोर्टेंट क्या है हमारे लिए, इम्पोर्टेंट ये है, अलर्ट पूछा, बॉक्स पूछा था, इसलिए इसको अभी मैं कमेंट्स कर दिया, ये भी नीचे वाला भी। अब देखो अगर आपको सी आई पूछ लिया तो क्या करोगे, सी आई में दो एक एक टैग बढ़ा दिया ए, क्यों बढ़ाया, क्योंकि दोस्तों एक होता है अमाउंट, जो जिसको मैथ पता होगा अच्छे से पता होगा, अमाउंट का मतलब क्या होता है, जो मिश्रधन, मिश्रधन का मतलब इसमें क्या होता है ना, जैसे मान लो आपने सौ रुपया किसी को दिया, दस रुपया ब्याज हो गया, तो टोटल एक सौ दस रुपया होगा, उसको मिश्रधन बोलते हैं। और ब्याज तो दस ही होगा लेकिन मिश्रधन, इसमें एक फार्मूला मिश्रधन का होता है। तो यहाँ पे सबसे पहले आप लिखो ए बराबर पी, पी इंटू पी मतलब प्रिंसिपल इंटू, इसमें एक फार्मूला होता है one plus one plus R upon hundred, अगर आपको पता होगा। इसकी पावर, इसकी पावर लगाने के लिए आप यहाँ पे लिख दो डबल स्टार, पावर जब लगाते डबल स्टार टी, टी का मतलब जैसे आपने अगर जिसको देखो, जिसको मैथ थोड़ा बहुत भी आता होगा, चक्रवृद्धि ब्याज का फार्मूला मालूम होगा, टी होता है प्रिंसिपल, इसके अंदर one plus R upon hundred की पावर, टी का मतलब एन होता है वहाँ पे, लेकिन टी का मतलब टाइम होता है। ये लिखते ही अब आपका अमाउंट आ जाएगा, लेकिन अमाउंट ही आपका आंसर नहीं होगा। तो आंसर क्या होगा, अमाउंट तो टोटल हो जाएगा, तो एस आई बराबर यहाँ पे सी आई मैं क्यों नहीं लिख रहा, एस आई क्यों लिख रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे वेरिएबल मैंने एस आई दिया है, ये समझना कि मैं सी आई की बात कर रहा हूँ। एस आई बराबर होता है दोस्तों A minus P, amount minus ठीक है। अब इसको जैसे मैंने सेव किया, अब देखोगे यहाँ पे वैल्यू जो आएगी अलग अलग टाइप में आएगी। जैसे मैंने सौ रुपया पाँच परसेंट दो साल के लिए डाला, अब यहाँ पे देखोगे तो एस आई बदल जाएगी। जो दस रुपये होता था एस आई, क्योंकि चक्रवृद्धि ब्याज होता है ना, एस आई मत समझना, ये सी आई है, बस यहाँ पे लिखा एस आई है, मैंने आपको बस समझाने के लिए बता दिया। यहाँ पे आप जब जैसे आपको सी आई पूछे तो यहाँ पे सी आई लिखना है, एस आई मत लिखना। Ten point two five S I आ रहा है, मतलब यहाँ पे जैसे इसको बढ़ा दिया एक हज़ार कर दिया आपने, तब क्या आएगा, तब देखो एक सौ दो पॉइंट फाइव आ रहा है, है ना। इस तरह से हम सी आई और एस आई दोनों निकाल सकते हैं JavaScript का यूज करके। अब ये सारे कोड मैं आपको पीडीएफ में दे दूंगा, ठीक है। आप इसको प्रैक्टिस करना बार-बार और तैयार कर लेना अच्छे से, ठीक है। इस तरह से ये आपकी क्लास कंप्लीट हुई। अब मिलेंगे किसी नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। कोई दिक्कत हो, कोई परेशानी आप लोग मुझे बताया करो, ऐसे ही किसी शानदार कई सारे क्लासेस में कराने वाला हूँ आपको, ठीक है दोस्तों। मिलेंगे फिर नेक्स्ट क्लास में। आप सभी को ऑल द बेस्ट।